नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त Ajay Sharma. दोस्तों, यदि आप डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस को, नेटवर्क बिजनेस को सीरियसली कर रहे हैं और इसमें सफल होना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे ज़रूरी चीज़ होती है डायरेक्ट सेलिंग से रिलेटेड ट्रेनिंग्स आपको समय समय पे मिलते रहना, जिससे सीख के आप अपने बिजनेस को, अपने व्यापार को बड़ा कर पाएँ। लेकिन कई बार हम किसी ऐसे व्यक्ति के साथ जुड़ जाते हैं, ऐसी अपलाइन हमारी होती है जिनको खुद नॉलेज नहीं होती है, या कंपनी का सिस्टम ऐसा होता है कि जिससे रेगुलर ट्रेनिंग आपको नहीं मिल पाती है, और ऐसे में सफल होना बहुत मुश्किल हो जाता है। और ऐसे में कई लोग क्या करते हैं, कुछ मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं मार्केट में जिनके कोर्स खरीदने के लिए लोग मजबूर हो जाते हैं। और मैंने कई बार देखा पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, तीस तीस हज़ार के लोग कोर्स खरीद लेते हैं, ये सोच के कि शायद उन कोर्स से, कोर्स को देख के, उनसे सीख के वो लखपति करोड़पति बन जाएंगे। और बहुत सारे लोग कोर्स लेने के बावजूद भी सफल नहीं हो पाते हैं, क्योंकि उन कोर्सेज के अंदर इस तरीके से चीज़ों को नहीं समझाया गया होता है कि जो एक आम आदमी के दिमाग में वो चीज़ें सही से समझ आ पाएँ। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, कोई कोर्स लेने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ एक काम आपको करना है, मेरा जो ये यूट्यूब चैनल है इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए, या फिर मेरे फेसबुक पेज पे अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो उसको लाइक कर लीजिए। समय-समय पर डायरेक्ट सेलिंग से रिलेटेड बहुत अच्छे-अच्छे टॉपिक्स मैं आपके बीच में लाता रहूँगा जो फ्री में आपको मिलेंगे, और उनको देख के, उनसे सीख के आप अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं, जिसके लिए आपको कोई पैसा किसी को पे करने की जरूरत नहीं है। तो आप भी लाइक कीजिए और अपनी टीम को भी ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब और लाइक कराइए, जिससे वो भी सीखें और आपके, आपका बिजनेस ग्रो हो। तो आज का जो टॉपिक मैं आपके बीच में लेने जा रहा हूं वो बड़ा ही यूनिक है और बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बगैर डायरेक्ट सेलिंग की अगर आप शुरुआत करते हैं तो डायरेक्ट सेलिंग में आप सफल नहीं हो सकते हैं, और वो है माइंडसेट। जी हाँ, डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस आपके लिए, हमारे लिए जब हम इसमें एंटर करते हैं, एक नया कॉन्सेप्ट होता है। और बहुत सारे लोग डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस को नेगेटिव एटीट्यूड, नेगेटिव माइंडसेट के साथ ही शुरू करते हैं। उनको इसकी प्रॉपर नॉलेज नहीं होती है, प्रॉपर जानकारी नहीं होती है। कोई रिश्तेदार, कोई दोस्त, कोई पड़ोसी आपको और हमें इस बिजनेस के बारे में बताता है और हम उसके साथ ज्वाइन हो जाते हैं। और जब ये मार्केटिंग प्लान लेके हम मार्केट के अंदर लोगों को समझाने के लिए जाते हैं अपनी कंपनी का मार्केटिंग प्लान, तो बहुत सारे नेगेटिव लोग आपको मिलते हैं जो किसी ना किसी रूप में आपको नेगेटिव करने की कोशिश करते हैं। आप या आपकी टीम ज़्यादातर उनकी बातों में आ जाते हैं, नेगेटिव हो जाते हैं और डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस को छोड़ने के कगार पे पहुंच जाते हैं। तो सबसे ज़रूरी चीज़ जो है वो है माइंडसेट।
माइंडसेट का पॉजिटिव होना, आपका पॉजिटिव होना किसी भी काम के लिए बेहद ज़रूरी है। ना केवल डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस, आप नौकरी कर रहे हैं, अगर वहाँ आप नेगेटिव एटीट्यूड के साथ काम करेंगे वहाँ आपको बड़ी सफलता नहीं मिलेगी। आप कोई व्यापार कर रहे हैं, कोई भी किसी भी फील्ड, किसी भी क्षेत्र में आप चले जाइए, अगर आपका माइंड नेगेटिव है, आपका एटीट्यूड नेगेटिव है, तो वहाँ पे आप बड़ी सफलता को प्राप्त नहीं कर सकते। लेकिन किसी भी क्षेत्र में अगर आपका माइंड एटीट्यूड पॉजिटिव है, फिर आपकी सफलता को कोई नहीं रोक सकता। तो वैसे तो माइंडसेट एक बहुत बड़ा चैप्टर है, लेकिन किसी भी परिस्थिति में, कैसी भी परिस्थिति आपके जीवन में आए, उसके अंदर Positive Mindset का होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। एक सही लीडर, एक अच्छा व्यक्ति वही होता है जो बुरी से बुरी परिस्थिति के अंदर भी उसके अंदर कुछ पॉजिटिव चीज़ ढूंढ के काम करना शुरू करे। पॉजिटिविटी, थोड़ी सी भी पॉजिटिविटी हो, उसको ध्यान रख के अगर काम करता है तो वो बुरी से बुरी परिस्थिति से भी बाहर निकलने में सक्षम हो जाता है। तो वैसे तो समय समय पे मैं आपको बीच में ट्रेनिंग देता रहूँगा पॉजिटिव एटीट्यूड के ऊपर, माइंडसेट के ऊपर, लेकिन आज जब डायरेक्ट सेलिंग में आप आए हैं तो कुछ छोटे-छोटे पॉइंट मैं आपके बीच में शेयर करूंगा जिनके प्रति आप अगर पॉजिटिव रहते हैं तो निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। तो सबसे पहला पॉइंट जो मैं आपके बीच में शेयर कर रहा हूं, आपने network business, direct selling business को ज्वाइन कर लिया है और सफल होने के लिए ज्वाइन किया है, तो आज से, अभी से अपनी सफलता को लेके, अपनी सफलता के प्रति आपको पॉजिटिव रहना है। अगर आप इस बिजनेस को करते समय आपके मन में बार-बार ये ख्याल आता है कि शायद मैं इसमें सफल नहीं हो सकता हूं, तो फिर आपकी सफलता बहुत मुश्किल हो जाएगी। क्योंकि कहीं ना कहीं जैसे हमारे विचार होते हैं, आपको और हमें वैसे ही रिजल्ट मिलते हैं। तो सबसे पहली चीज, आपको अपनी सफलता के प्रति हमेशा पॉजिटिव रहना है। अच्छे विचार आपके मन में आने चाहिए कि कुछ भी हो जाए मैं इस बिजनेस में हंड्रेड परसेंट सफल होऊंगा। और ऐसे में आप उन लोगों को देख सकते हैं, उन लोगों से बात कर सकते हैं, उन लीडर से मिल सकते हैं जो आपकी कंपनी में, आपकी टीम में पहले से सफल हैं। जब आप उनसे मिलेंगे तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा। तो सबसे पहले अपनी सफलता को लेके आपको पॉजिटिव रहना बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि यदि आप स्वयं अपनी सफलता को लेके पॉजिटिव नहीं होंगे फिर आप इस बिजनेस में सफल नहीं हो पाएंगे। दूसरा, आप जिस कंपनी के अंदर काम कर रहे हैं उस कंपनी के प्रति आपको पॉजिटिव रहना, आपका पॉजिटिव रहना बहुत ज़्यादा जरूरी है। मैं बहुत सारे लोगों से मिलता हूं, बहुत सारे लोगों को देखता हूं जो कंपनी से तो जुड़े हैं लेकिन अपनी कंपनी से ही वो पॉजिटिव नहीं है। तो अगर जिस कंपनी में आप काम कर रहे हैं उस कंपनी के प्रति आपके विचार पॉजिटिव नहीं है तो आपकी सफलता बहुत दूर है, बहुत मुश्किल है जो आपको मिल जाएगी।
मैं जिस ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहा हूँ, जिस कंपनी में काम कर रहा हूँ, उस कंपनी के प्रति अगर मैं पॉजिटिव नहीं हूँ, उस मैनेजमेंट के प्रति अगर मैं पॉजिटिव नहीं हूँ, तो मुझे अच्छे रिजल्ट नहीं मिल सकते। तो आप जिस कंपनी में भी काम कर रहे हैं, अगर आपको बड़ी सफलता चाहिए तो अपनी मैनेजमेंट के प्रति, अपनी कंपनी के प्रति आपको पॉजिटिव रहना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जी हाँ, आप काम कर रहे हैं और आप स्वयं खुद अगर अपनी सफलता को लेके पॉजिटिव नहीं हैं, आपको खुद बिलीव नहीं है कि आप सफल हो सकते हैं, तो फिर ना तो आप सफल हो पाएंगे, ना किसी दूसरे को सफल बना पाएंगे। बहुत सारे लोगों को मैं देखता हूं जो डायरेक्ट सेलिंग में काम करते हैं, लेकिन उनको खुद भरोसा नहीं होता कि वो इस इंडस्ट्री के अंदर सफल हो सकते हैं। और जब आपको ही भरोसा नहीं है तो फिर दुनिया की कोई ताकत आपको सफल नहीं बना सकती। तो जब भी इस इंडस्ट्री में अपनी कंपनी में आप काम करें तो पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ, Positive Mindset के साथ काम करें और एक विश्वास के साथ काम करें कि अगर आप सिस्टम को फॉलो करेंगे और एक लंबा समय अगर अपनी कंपनी के अंदर देंगे तो निश्चित रूप से आप सफल होंगे। तो अपनी सफलता के प्रति सबसे पहले आपको हमेशा आश्वस्त रहना है, हमेशा पॉजिटिव रहना है, सकारात्मक रहना है, तब जाके कहीं आपको सफलता मिलेगी। बार बार नेगेटिव होना, अपनी सफलता के बारे में कंफ्यूजन अपने दिमाग में क्रिएट करना, इस विश्वास के साथ काम करना कि ट्राई करके देख लेता हूं, सफल हो पाऊंगा या नहीं हो पाऊंगा, इस कंफ्यूजन के साथ काम करना, ऐसे बहुत सारे लोग कुछ समय के बाद डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस को छोड़ देते हैं। तो एक विश्वास के साथ काम करना है कि जब कोई दूसरा व्यक्ति सफल हो सकता है तो आप भी सफल हो सकते हैं। और ऐसे में कभी-कभी नेगेटिविटी आती है, अपनी असफलता को लेकर कई बार कंफ्यूजन क्रिएट होता है। ऐसे में आप अपनी सीनियर अपलाइन की सपोर्ट लीजिए, उनके संपर्क में चले जाइए, ऐसे लोगों के संपर्क में रहिए जो ऑलरेडी आपसे पहले इसका आपकी कंपनी में सफल हैं, या सफल लोगों को सुनना शुरू कीजिए, जिससे सफलता के प्रति आपका विश्वास बढ़ जाएगा। दूसरा, अपनी कंपनी के प्रति आपको पॉजिटिव रहना है। जी हाँ, जिस कंपनी में आप काम कर रहे हैं उस कंपनी के प्रति अगर आप पॉजिटिव नहीं हैं, अपनी मैनेजमेंट के प्रति अगर आप सकारात्मक नहीं हैं, तो उस कंपनी में काम करना बेकार है। मैं बहुत सारे लोगों को देखता हूं जो कंपनी में काम तो करते हैं, लेकिन उनको अपनी मैनेजमेंट से सेटिस्फेक्शन नहीं होता, संतुष्टि नहीं होती है, उनको अपनी मैनेजमेंट अच्छी नहीं लगती है, उनको अपनी कंपनी अच्छी नहीं लगती है, उनको कंफ्यूजन रहता है अपनी कंपनी को लेकर और मैनेजमेंट को लेकर। अब जो व्यक्ति कंपनी चला रहा है उसको लेके अगर कोई कंफ्यूजन है तो उस कंफ्यूजन को दूर कीजिए। अपनी कंपनी को लेके कोई कंफ्यूजन है तो उस कंफ्यूजन को पहले दूर कीजिए, फिर काम कीजिए। अगर कंपनी को लेके कंफ्यूजन है, मैनेजमेंट को लेके कंफ्यूजन है, फिर अगर आप ताकत लगा रहे हैं काम करने की, तो वो जो कंफ्यूजन है वो आपको बड़ी सफलता तक नहीं पहुंचने देगा। तो सबसे पहले अपने कंफ्यूजन को दूर कीजिए। अगर वो दूर होता है फिर पूरे विश्वास के साथ काम कीजिए, और अगर दूर नहीं होता है तो फिर ऐसी कंपनी ढूंढिए जहां पे आपको कंपनी भी समझ में आए और मैनेजमेंट भी समझ में आए। क्योंकि मेरा मानना यह है, जिस कंपनी में आप काम कर रहे हैं उस कंपनी से अगर आप संतुष्ट नहीं है, मैनेजमेंट से अगर आप संतुष्ट नहीं है, तो फिर काम करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो अपनी कंपनी के प्रति हमेशा आपको पॉजिटिव एटीट्यूड रखना है।
तीसरी चीज होती है, जब कंपनी को आपने ज्वाइन कर लिया तो अब मार्केटिंग प्लान से आपको पैसा आएगा। तो बहुत सारे लोगों को फिर मैं देखता हूं वो अपने मार्केटिंग प्लान को लेकर कंफ्यूजन में रहते हैं। वो काम शुरू करते हैं, कोई दूसरी कंपनी का व्यक्ति आता है, थोड़ी सी ज़्यादा इनकम या कुछ गलत तरीके के कॉन्सेप्ट उनके पास लेके आता है, वो कंफ्यूज हो जाते हैं। वो अपनी अपलाइन से सवाल करना शुरू कर देते हैं, वो अपनी मैनेजमेंट से सवाल करना शुरू कर देते हैं कि सर उस कंपनी में तो ये है, हमारी कंपनी में ये हो जाए तो ज़्यादा बढ़िया है। अब आपका एक परिवार है, आपके बच्चे हैं, अब पड़ोसी का बच्चा अगर आपके बच्चे से ज़्यादा समझदार है तो आप ये तो नहीं कह सकते ना कि मेरा बच्चा वैसा बन जाए। हर प्लान में पैसा होता है, मैं अपनी हर मीटिंग में बताता हूं, हर प्लान के अंदर पैसा होता है। अब आपने जब निर्णय ले लिया है किसी कंपनी को करने का और कंपनी सही है, मैनेजमेंट सही है, तो अपने प्लान के प्रति भरोसा करके ही आप उस प्लान से पैसा कमा पाएंगे। अगर आपको अपने प्लान के प्रति ही कंफ्यूजन है, फिर कभी ना कभी कोई ना कोई आपको बार बार आके भटकाएगा और आपकी स्पीड कभी भी तेज नहीं हो पाएगी जो सफलता की तरफ आप जल्दी पहुंच पाएं। तो ऐसे व्यक्ति जो अपने प्लान के प्रति नेगेटिव होते हैं, जिनको कंफ्यूजन होता है, वो सफल नहीं हो पाते हैं। लेकिन जिनको अपने प्लान के प्रति पूरा विश्वास होता है वो बहुत तेजी से सफल होते हैं। तो अपने प्लान के प्रति आपको पॉजिटिव रहना है। अब ये बिजनेस जो है, डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस जो है, वो अपलाइन और डाउनलाइन का बिजनेस है। अगला विश्वास आपको अपनी अपलाइन के ऊपर दिखाना है। अपलाइन, स्पॉन्सर, स्पॉन्सर जिसने आपको ज्वाइन कराया है और अपलाइन जो आपसे पहले आपकी लाइन ऑफ स्पॉन्सरिंग में जो आपसे पहले सफल लोग हैं, उन अपलाइंस के ऊपर जब तक आप पॉजिटिव एटीट्यूड नहीं रखेंगे, एक विश्वास नहीं रखेंगे, एक सकारात्मक सोच अगर अपनी अपलाइन के प्रति आपकी नहीं रहेगी, तो इस बिजनेस में सफल होना आपके लिए मुश्किल है। हाँ, कई बार मतभेद हो जाते हैं अपलाइन डाउनलाइन में, तो कुछ छोटे-छोटे मतभेद होते हैं, उनको हमें आपस में बैठ के सुलझाना है, क्योंकि बगैर अपलाइन डाउनलाइन के अच्छे रिलेशन के बगैर इस बिजनेस में सफलता पाना बहुत मुश्किल है। मैं बहुत सारे लोगों से मिलता हूं तो वो बताते हैं वो अपनी अपलाइन से बहुत परेशान रहते हैं, वो अपनी अपलाइन के बारे में नेगेटिव बातें करते रहते हैं। एक बात ध्यान रखें, जैसा, जैसी सोच आपकी होगी, जिस तरीके की आप अपनी अपलाइन के बारे में बातें करेंगे, आपकी डाउनलाइन भी वही सीखेगी। तो बगैर अपलाइन के इस बिजनेस में सफल होना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन आपको एक अच्छा कल्चर डेवलप करने के लिए हमेशा अपनी अपलाइन की रेस्पेक्ट करनी है और छोटी-छोटी बातों को इग्नोर करना है। और कई बार आपकी अपलाइन आपको समझाने के लिए कुछ बातें आपसे बोलती हैं, उन, उनके बारे में हमें गलत नहीं सोचना है कि उन्होंने आपके बा-, आपके बारे में ऐसा क्यों बोला। क्योंकि मेरी अपलाइन भी, जब मैं अपनी अपलाइन के सामने बैठता था तो मेरे अंदर जो कमियां होती थी वो मुझे बोला करते थे कि अजय जी इन कमियों को आपको सुधार कीजिए, अपने अंदर सुधार कीजिए, तभी आपको सफलता मिलेगी। तो कई बार अपलाइन आपको समझाने के लिए भी बोलता है और कई बार हो सकता है कि अपलाइन के अंदर कुछ कमी हो, वो भी इंसान है, तो उनको आपको इग्नोर करना है।
टीम में नीचे उसके बारे में नेगेटिविटी नेगेटिविटी वाली बात शेयर नहीं करनी है, जिससे टीम का माहौल खराब हो। तो अपनी अपलाइन के प्रति आपको हमेशा पॉजिटिव रहना है। अब कंपनी में जब आप काम करेंगे तो केवल प्लान से पैसा नहीं आता, प्रोडक्ट से पैसा आता है। तो अपने प्रोडक्ट्स के प्रति पॉजिटिव रहना ये बहुत ज़्यादा जरूरी है। बहुत सोच समझ के हम निर्णय लेते हैं किसी कंपनी का। तो आपकी कंपनी में जो भी प्रोडक्ट्स हैं उनको पहली बात तो रेगुलर यूज करना, यूज करने से आपका भरोसा बढ़ेगा, विश्वास बढ़ेगा। मैं तो ऐसे ऐसे लोगों को देखता हूं जो 10 साल से कंपनी चल रही है, एक नया आदमी आता है वो प्रोडक्ट के ऊपर सवाल उठाना शुरू कर देता है। अरे आपसे पहले 10 साल से कंपनी चल रही है, 20 साल से कंपनी चल रही है, लाखों लोग उस कंपनी के प्रोडक्ट को इस्तेमाल कर रहे हैं और आप उस कंपनी के प्रोडक्ट के बारे में नेगेटिव सोच रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं हमें सफलता की तरफ देरी से पहुंचने का हमारा सबसे बड़ा कारण होता है। सफलता की तरफ एक बहुत बड़ा रोड़ा आप इसको कह सकते हैं। अगर आपको अपने प्रोडक्ट्स के ऊपर ही भरोसा नहीं है तो फिर आप मार्केट में जाके बहुत बड़ा बिजनेस क्रिएट नहीं कर पाएंगे। अपने प्रोडक्ट के ऊपर भरोसा होना, उसके प्रति पॉजिटिव एटीट्यूड रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो अपने व्यवहार को, अपनी सोच को ऐसा बनाइए कि आपसे पहले बहुत सारे लोग उस प्रोडक्ट को इस्तेमाल कर रहे हैं, तो अपना दिमाग वहाँ पे मत लगाइए। कंपनी जो भी प्रोडक्ट बनाती है बहुत सोच समझ के बनाती है, उसके पीछे आर एन डी होती है। तो अपनी अज्ञानता के कारण हम अपनी सफलता से दूर हो जाते हैं। तो अपने प्रोडक्ट के प्रति पॉजिटिव रहना आपको बहुत ज़्यादा जरूरी है। अब अपलाइन के साथ अच्छे संबंध रखने जरूरी हैं तो डाउनलाइन के साथ भी अच्छे संबंध रखने जरूरी हैं, क्योंकि ये टीम वर्क काम है। आपको जो आमदनी आएगी वो आपकी टीम से आएगी, आपके बाद जो आपकी टीम आपके ग्रुप में आती है उनसे आपको आमदनी आएगी। और कई लीडर्स को मैं देखता हूं वो कभी भी अपनी अपलाइन से सीधे मुंह बात, अपनी डाउनलाइन से सीधे मुंह बात नहीं करते हैं, अपने डाउनलाइन से अच्छे संबंध नहीं रखते, अच्छे संपर्क नहीं रखते हैं। ये वही हुआ कि जिस डाल पे आप बैठे हो उसी डाल को आप काट रहे हो, आप धड़ाम से नीचे गिरोगे और आपको चोट लगेगी। डाउनलाइन जिससे आपको पैसा आता है अगर उससे ही आपके अच्छे संबंध नहीं है तो मेरा मानना यह आपको नेटवर्क बिजनेस नहीं करना चाहिए। आपको पहले अपने संबंधों पे कैसे अच्छे संबंध बनाए जाएं, कैसे लोगों से अच्छा व्यवहार बनाया जाए, उसके ऊपर आपको काम करना चाहिए। क्योंकि जिस डाउनलाइन से आपको बिजनेस आना है अगर उसी से आपकी नाराजगी है, उन्हीं से आप सही तरीके से बात नहीं करते हैं, उन्हीं को अगर आप अच्छी सर्विस नहीं देते हैं, उन्हीं से आप प्यार मोहब्बत नहीं करते हैं, उनके प्रति अगर आपका एटीट्यूड नेगेटिव है तो आप डायरेक्ट सेलिंग में कभी भी सफल नहीं हो सकते। तो अपने डाउनलाइंस के प्रति आपको और हमें हमेशा पॉजिटिव रहना चाहिए। अब जब आप बिजनेस करेंगे तो कुछ चैलेंजेस आपके सामने आएंगे, सबके सामने आते हैं। जब नेटवर्क बिजनेस करेंगे तो कुछ चैलेंजेस आएंगे, कभी परिवार का चैलेंज आएगा, कभी अपलाइन की तरफ चैलेंज आ जाएगा, कभी प्रोडक्ट को लेकर चैलेंज आएगा, कभी सिस्टम को लेकर चैलेंज आ सकता है, कभी कभार सर्विसेज को, सर्विसेज को लेकर चैलेंज आ सकता है। बहुत सारे चैलेंजेस आते हैं। बगैर चैलेंजेस, बगैर चुनौतियों के, बगैर संघर्ष के बड़ी सफलता नहीं मिलती है। हर काम में कब क्या चैलेंज आ जाए आपको और हमें नहीं मालूम होता। तो जब आप इस तरीके का काम करेंगे और ऐसे चैलेंजेस आते हैं तो उन चैलेंजेस के प्रति भी आपको पॉजिटिव रहना है।
क्योंकि कुछ टाइम के बाद वो चैलेंजेस आपके बिजनेस से, आपकी ज़िंदगी से दूर हो जाएंगे। लेकिन बहुत सारे लोग जब चैलेंजेस आते हैं छोटे छोटे, जैसे सर्विस को लेके चैलेंज आ गया, कभी कभार प्रोडक्ट को लेके चेंज आ गया, चैलेंज आ गया, कभी कंपनी कुछ अच्छाई के लिए प्लान में अगर कुछ चेंजेस करती है तो उसको लोग चैलेंज के रूप में ले लेते हैं। तो इस तरीके की बात अगर होती है, कभी आपकी अपलाइन से नहीं बनी, कभी डाउनलाइन से नहीं बनी, कभी कोई दूसरी कंपनी आ गई जहां पे आपके कुछ लोग चले गए, तो इस तरीके के बहुत सारे चैलेंजेस आपको आएंगे। तो ऐसे में आपको पॉजिटिव रहना है, वरना आपने आज तक की जितनी मेहनत की है वो सारी की सारी खराब हो जाएगी। तो जब भी कोई विपरीत परिस्थिति हो, जब भी कोई चैलेंज आए, उस वक्त भी अपने आप को पॉजिटिव रहना रखना, ये एक अच्छे लीडर की निशानी होती है। अब आपकी टीम आपके साथ है और कोई चैलेंज आया और सबसे पहले अगर आप ही नेगेटिव हो गए तो आपकी पूरी टीम नेगेटिव हो जाएगी और आपकी आमदनी जो आपके लिए, जिसके लिए आपने बहुत मेहनत की थी, वो सारी मेहनत आपकी बेकार हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो चैलेंज आएंगे, पहली बात तो इस चीज़ को एक्सेप्ट करके काम कीजिए, उसको आप रोक नहीं सकते हैं। लेकिन चैलेंज जब आते हैं उसमें पॉजिटिव कैसे रहना है, पॉजिटिविटी कैसे ढूंढनी है उसके अंदर, ये आपके और हमारे हाथ में। चैलेंज ना ये आपके हमारे हाथ में नहीं है, चैलेंज को आप नहीं रोक सकते हैं, लेकिन चैलेंज आने के बाद अपने आप को, अपनी टीम को कैसे पॉजिटिव रखा जाए, ये आपके और हमारे हाथ में होता है। तो जब भी कोई चैलेंज आता है तो उसके प्रति आपको अपना एटीट्यूड पॉजिटिव रखना है। कई बार मीटिंग, ट्रेनिंग, सेमिनार में जब आप जाएंगे तो हो सकता है कोई प्रोग्राम हो रहा हो और वहां पे आपकी अपलाइन आपका नाम लेना भूल जाए या आपके सम्मान में कोई कमी हो जाए। कई बार सीट को लेके लोग नाराज़ हो जाते हैं, मुझे आगे वाली सीट नहीं मिली। कई बार स्टेज से अपलाइन ने नाम नहीं लिया, मैनेजमेंट ने नाम नहीं लिया, उसके लिए लेके हम लोग नेगेटिव हो जाते हैं। कई बार हो सकता है आपको कोई रिवार्ड मिलने वाला हो और अचानक किसी कारणवश भूल जाए कोई व्यक्ति वो चीज़ देना, उस वजह से हम नेगेटिव हो जाते हैं। मैंने बहुत सारे लोगों को नेगेटिव होते देखा है। तो अगर किसी कारण से आपको इस तरीके का कोई सम्मान मिलने में चूक हो जाती है तो गलती से होता है, कोई जानबूझ के नहीं करता। तो ऐसे में भी आपको यही ध्यान रखना है कि करियर जो है आपके लिए वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, काम आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर आप और काम करेंगे तो आगे और पूरी ज़िंदगी आपको सम्मान मिलेगा। तो ऐसा कभी भी ना करें कि कभी कभार अगर आपको कम सम्मान मिला या किसी कारण से सम्मान नहीं मिला, आप बिजनेस ही छोड़ दें। बहुत सारे लोग बिजनेस छोड़ने की गलती करते हैं और वो अपना बहुत बड़ा नुकसान करते हैं। तो कभी कभार सम्मान में अगर कोई कमी रह जाए तो उसके प्रति भी पॉजिटिव एटीट्यूड रख के ही काम करना है। काम को छोड़ना नहीं है, काम से नेगेटिव नहीं होना है, पॉजिटिव होके काम करना, उसकी ज़्यादा चर्चा नहीं करनी। कोई जाने अनजाने अगर आपको कुछ कह देता है, कई बार मैनेजमेंट भी बोल सकती है, अपलाइन, कई बार तो समझाने के लिए बोलते हैं, हम उसी को बुरा मान जाते हैं। मैं बहुत सारे लोगों को देखता हूँ, उनकी अपलाइन या मैनेजमेंट समझाने के लिए उनको कोई बात बोलती है, वो उससे नेगेटिव हो जाते हैं। उनके बेटरमेंट के लिए जब कोई बात बोली जाती है, वो उससे नेगेटिव हो जाते हैं। तो अगर आपको अगर कुछ समझाने के लिए बोला जा रहा है और आप उसके लिए भी नेगेटिव हो रहे हो, तो फिर आपकी सफलता बहुत मुश्किल है, क्योंकि आप किसी को फॉलो नहीं करना चाहते हैं।
अगर कोई आपकी कमियाँ, आपकी गलती बताता है और आप नेगेटिव हो जाते हो, फिर आप सफल, सफलता को प्राप्त नहीं कर सकते। क्योंकि कोई इंसान अगर आप मेरी आपकी कमी बता रहा है और अगर मैं उस कमी में सुधार कर लेता हूँ तो वो तो मेरा शुभचिंतक हुआ ना। उसने मुझे मेरी कमी बताई और मैं उस कमी को अगर सुधार लेता हूँ तो मेरे अंदर तो और अच्छी अच्छी चीज़ें डेवलप होनी शुरू हो जाएँगी। तो ऐसे में जाने अनजाने अगर भूल से कुछ आपको बोल दे या आपको समझाने के लिए अगर बोला जाए तो उसको भी आपने बिल्कुल पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ लेना है, नेगेटिव एटीट्यूड के साथ नहीं लेना। अगर आपने ऐसी चीज़ों को जो आपको समझाने के लिए बोली जा रही है या किसी ने अनजाने में आपसे कुछ गलत बोल दिया और छोटी सी बात को पकड़ के अगर आप इस बिजनेस को छोड़ देंगे तो आप अपना बहुत बड़ा नुकसान करेंगे। बहुत सारे लोग करते हैं इस तरीके से। तो जाने अनजाने अगर किसी से भूल हो जाए या आपको समझाने के लिए अगर कोई बोला जा रहा है तो उसको नेगेटिव नेगेटिविटी के साथ डील नहीं करना, उसको पॉजिटिविटी पॉजिटिविटी के साथ डील करना है। और लास्ट में इसमें शेयर करना चाहूँगा, जब ये बिजनेस आप करेंगे तो हमेशा बिजनेस एक जैसा नहीं चलेगा। कभी बिजनेस स्टार्टिंग में बहुत स्लो चलेगा तो उस टाइम पे पॉजिटिव रहना है, क्योंकि रातों रात ये बिजनेस बड़ा नहीं होता। ये कोई रातों रात लखपति करोड़पति बनाने वाली स्कीम नहीं होती है। लोगों को जोड़ने में टाइम लगता है, लोगों को ट्रेंड करने में टाइम लगता है, लोगों का माइंडसेट पॉजिटिव हो उसके लिए टाइम लगता है, लोग काम करने के लिए तैयार हों उसके लिए टाइम लगता है, एक मजबूत और एक बड़ी टीम बनने के लिए टाइम लगता है। तो वो टाइम आपको देना पड़ेगा। तो शुरुआत में बिजनेस में इनकम कम आती है क्योंकि बिजनेस छोटा होता है, टीम छोटी होती है, वॉल्यूम छोटा होता है, तो इनकम छोटी छोटी आती है। उस वक्त नेगेटिव नहीं होना है, पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ना है। फिर एक दौर ऐसा आएगा आपका बिजनेस बहुत अच्छा चलेगा, बहुत अच्छी आमदनी आएगी, तब तो आप पॉजिटिव रहेंगे, मुझे कहने की जरूरत नहीं है। लेकिन कई बार अच्छा बिजनेस चलते चलते अचानक बिजनेस में डाउनफॉल आ जाता है और उसको आप रोक नहीं सकते। बहुत बड़े बड़े ट्रेडिशनल बिजनेस में डाउनफॉल आ जाता है दोस्त। तो ये तो डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस है, उसके बहुत सारे रीजंस, बहुत सारे कारण हो सकते हैं, उस पर चर्चा करेंगे तो ये वीडियो, ये मीटिंग लंबी हो जाएगी, ट्रेनिंग लंबी हो जाएगी। लेकिन शॉर्ट में एक चीज़ बताना चाहूँगा, बिजनेस कभी भी एक जैसा नहीं चल सकता। बिजनेस जब स्लो चल रहा है तब भी पॉजिटिव होकर काम करना है, जब बिजनेस बहुत अच्छा चल रहा है तब तो आप पॉजिटिव होकर काम करेंगे, लेकिन अचानक अच्छा चलते चलते किसी भी रीजन से, किसी भी कारण से अगर आपका बिजनेस डाउन हो जाता है, उस वक्त सबसे ज्यादा आपको पॉजिटिव रहना है। और एक बात को याद रखना है, एक दिन आपने जीरो से बिजनेस को शुरू किया था और आप बहुत अच्छे मुकाम पे उस बिजनेस को लेके गए थे। आज बिजनेस अगर डाउन हो गया है तो जीरो से जब आप वहाँ ले जा सकते हैं तो यहाँ से फिर दोबारा पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ अपने बिजनेस को आप बहुत ऊंचाइयों पर ले जा सकते हैं। तो जब भी बिजनेस डाउन जाए, नेगेटिविटी आपके अंदर नहीं आनी चाहिए, नेगेटिविटी टीम के अंदर नहीं जानी चाहिए। उस वक्त पे सबसे ज्यादा पॉजिटिव रहना है। एक ही बात सोचनी है, जब जीरो से मैं इतना बड़ा बिजनेस कर सकता हूं तो आज तो बहुत कुछ है, थोड़ा कम हुआ है कोई दिक्कत नहीं है, यहां से पॉजिटिविटी के साथ काम करेंगे। अगर आपने यहां नेगेटिविटी से काम करना शुरू किया तो जो बचा कुचा बिजनेस है वो भी खत्म हो जाएगा। तो जब जब बिजनेस डाउन जाए जाएगा, उसको आप रोक नहीं सकते, उसके पचास कारण होते हैं।
जब भी बिजनेस डाउन जाए, पॉजिटिविटी के साथ काम करना है, अपने आप को भी पॉजिटिव रखना है, टीम को भी पॉजिटिव रखना है, निश्चित रूप से आपका बिजनेस हंड्रेड परसेंट बढ़ेगा। तो आज ही एक छोटी सी मैंने आपके बीच में ट्रेनिंग रखी थी पॉजिटिव एटीट्यूड को लेके। आशा करता हूं सारे पॉइंट आपको समझ में आए होंगे। इस वीडियो को दोबारा देखिए, दोबारा नोट डाउन करके अपना एक पेपर बना के रखिए और जब जब आपके जीवन में नेगेटिविटी आए उस पेपर को तुरंत खोलें, तुरंत देखें कि किस कारण से आपके अंदर नेगेटिविटी आ रही है, तुरंत पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ काम करना है जिससे आप अपनी सफलता की तरफ तेजी से बढ़ें। आशा करता हूं ये टॉपिक आपको पसंद आया होगा। फिर किसी दिन एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ मैं आपसे मुलाकात करूंगा। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. चलते चलते फिर वही बात बोलूंगा, यदि आप मेरे ने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए और अगर ये वीडियो आप मेरे फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक कीजिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपनी टीम में शेयर कीजिए, अपनी टीम के जितने भी लीडर्स हैं उनको भी सब्सक्राइब कराइए चैनल और पेज लाइक कराइए, जिससे वो भी इन ट्रेनिंग्स को देख के इन सब बातों को सीखें और आपका बिजनेस करना आसान हो जाए। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. Wish you all the best. Thank you.